प्रस्तुत है कार्यक्रम आजकल। आज का विषय है मिशन लाइफ, पर्यावरण के लिए जीवन शैली। आलेख अनिल गुलाटी, संचार विशेषज्ञ, यूनिसेफ। विश्व पर्यावरण दिवस एक ऐसा अवसर है जो पर्यावरण के प्रति जागरूकता और क्रियाशीलता के लिए देश भर के लाखों लोगों को एकजुट करता है। इस वर्ष केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने मिशन लाइफ पर जोर देते हुए विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की तैयारी की है। 2021 ग्लासगो में वैश्विक नेताओं के शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा लाइफ यानी पर्यावरण के लिए जीवन शैली की अवधारणा को पेश किया गया था और तब उन्होंने पर्यावरण के लिए स्थायी जीवन शैली और प्रथाओं को अपनाने के लिए एक वैश्विक प्रयास को फिर से शुरू करने का आह्वान किया था। मिशन लाइफ के अंतर्गत देश भर में जन जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। मिशन लाइफ का उद्देश्य कम से कम एक अरब भारतीयों और अन्य वैश्विक नागरिकों को 2022 से 2028 के बीच पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन के लिए व्यक्तिगत और सामूहिक प्रयास करने के लिए प्रेरित करना है। मिशन लाइफ बड़े लक्ष्यों के साथ साथ लोगों को छोटे और रोजमर्रा के कार्यों में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित करता है, ताकि सामूहिक प्रयासों को जब व्यापक रूप से अपनाया जाता है तो जलवायु परिवर्तन को काफी हद तक रोका जा सकता है। मानव गतिविधियों द्वारा उत्पादित ग्रीन हाउस गैसों के कारण वैश्विक तापमान में वृद्धि से वैश्विक जलवायु पर व्यापक प्रभाव हो रहे हैं। इसलिए मिशन प्रो प्लेनेट पीपल यानी पी थ्री समुदाय के माध्यम से एक पारिस्थितिकी तंत्र स्थापित करना है जो पर्यावरणीय रूप से जिम्मेदार व्यवहारों को आत्मनिर्भर बनने के लिए समर्थन और अनुमति देगा। मिशन लाइफ के अंतर्गत प्रो प्लेनेट पीपल यानी पी थ्री समुदाय के माध्यम से एक पारिस्थितिकी तंत्र स्थापित करना है जो पर्यावरणीय रूप से जिम्मेदार व्यवहारों को आत्मनिर्भर बनने के लिए समर्थन और अनुमति देगा। वैश्विक औसत चार टन की तुलना में भारत में एक व्यक्ति का औसत कार्बन फुटप्रिंट प्रति वर्ष शून्य दशमलव पाँच छह टन है। भारत का पारंपरिक ज्ञान, सामाजिक मानदंड और दैनिक घरेलू प्रथाएं और व्यक्तिगत व्यवहार के कारण हमारा देश प्राकृतिक रूप से मिशन लाइफ का नेतृत्व करने के लिए सबसे उपयुक्त माना गया। मिशन लाइफ यानी पर्यावरण के लिए जीवन शैली में सात प्रमुख विषयों को शामिल किया गया है। इन सात श्रेणियों में पिछहत्तर अलग अलग लाइफ क्रियाओं की एक व्यापक और गैर विस्तृत सूची की पहचान की गई है। ये सात श्रेणियां हैं: ऊर्जा बचाएं, पानी बचाएं, सिंगल यूज प्लास्टिक पर रोक, सस्टेनेबल लाइफस्टाइल अपनाना, कूड़ा कम करना, हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाना और ई वेस्ट कम करना।
भारत की स्वतंत्रता के पिछहत्तरवें वर्ष में शुरू किए गए मिशन लाइफ को आजादी के अमृतकाल का खास तौर पर केंद्रित किया गया है। मिशन लाइफ से बच्चों को जोड़ने में यूनिसेफ अहम भूमिका निभा रहा है। यूनिसेफ बच्चों को जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से बचाने के लिए भी अथक प्रयास कर रहा है। यूनिसेफ बच्चों पर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को उजागर करने और इस बारे में सभी केंद्रीय संस्थानों को अवगत कराने के लिए सरकारों सहित सभी स्तरों पर काम करता है। जल स्वच्छता, शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण, डीआरआर और बाल पोषण जैसे प्रमुख यूनिसेफ कार्यक्रमों में जलवायु परिवर्तन को प्राथमिकता दी है। मिशन लाइफ पर आधारित कार्यों को बढ़ावा देने के लिए यूनिसेफ सरकार और विभिन्न संस्थानों के साथ मिलकर काम कर रहा है। इस मुद्दे के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए युवाओं और विभिन्न विकास भागीदारों के साथ जुड़ रहा है और इस विषय पर आगे आकर अपनी बात रखने के लिए युवाओं को तैयार कर रहा है। यूनिसेफ ने जल संरक्षण, स्वच्छ और हरित पहल, अपशिष्ट प्रबंधन और प्लास्टिक कचरे को कम करने जैसे तमाम मुद्दों पर जागरूकता पैदा करने के लिए विभिन्न विभागों और संस्थानों के साथ भागीदारी भी की है। प्रदेश में भी पर्यावरण के अनुरूप जीवन शैली अपनाने के लिए आम लोगों को लगातार प्रेरित किया जा रहा है। सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान स्वयं प्रतिदिन पेड़ लगाकर आम लोगों को इस अभियान से जोड़ रहे हैं और अब लोग उनके साथ अपने जन्मदिन या अन्य खास अवसरों पर पौधारोपण करने लगे हैं। उम्मीद है इन छोटे छोटे प्रयासों से सामूहिक बदलाव की नींव पड़ेगी और यह अभियान अपने उद्देश्यों पर खरा उतरेगा।